नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज हम बात करने वाले हैं सोनालिका सैंतालीस आर एक्स सिकंदर मॉडल के बारे में। और पूरा ट्रैक्टर का जो कलर है वो नीले कलर का है और क्रोम फिनिश काफ़ी दे रखी है इस ट्रैक्टर में। तो चलिए सबसे पहले टायरों की बात करते हैं। तो इसमें अपोलो कृषक के टायर हैं अभी चौदह नौ अट्ठाईस के पीछे हैं और आगे के टायर अभी छः सोलह के हैं। और अगर हम स्पेंडल की बात करें दोस्तों तो इसमें चौकोर स्पेंडल मिल जाता है। और फ्रंट एक्सल की बात करूँ तो आपको स्ट्रेट फ्रंट एक्सल मिलता है और एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल का भी इसमें ऑप्शन है, लेकिन अभी इस ट्रैक्टर में एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल नहीं है। अगर आप डिमांड करेंगे तो आपको फ्रंट एक्सल एडजस्टेबल मिल जाएगा दोस्तों। और यहाँ पर देखिए दो यहाँ पर ऑयल फिल्टर्स लगे हैं ट्रैक्टर के राइट साइड में। और अगर यहाँ पर हम बात करें, यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रैक्टर का डिज़ाइन जो है वो फिटेड किए किया गया है कंपनी के द्वारा। और अगर यहाँ पर सामने की बात करें तो हेडलैम्प्स हैं सामने और सेंटर हेडलैम्प्स दे रखे हैं और क्रोम फिनिश के साथ, और जो जाली वो ब्लैक कलर की है और सामने आपको वेट भी मिल जाएगा सौ किलो का। और अगर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सिंगल एक्टिंग रॉड के साथ आपको पावर स्टीयरिंग मिल जाता है। और सेंटर पिन भी नॉर्मल है, जो सेंटर पिन की बनावट है वो काफ़ी नॉर्मल बनावट है। और यहाँ पर दो डीजल फिल्टर्स आपको मिल जाते हैं और इंजन की असेंबली जो है पूरे ब्लैक कलर में आपको प्रोवाइड की जाती है सोनालिका के द्वारा। और अगर दोस्तों यहाँ पर ये टूल बॉक्स आपको यहाँ पर नीचे मिल जाता है और नीचे से आप देख पा रहे हैं दोस्तों कुछ इस तरह का ट्रैक्टर दिखता है। साइड में आपको जो इंडिकेशन है वो काफ़ी बेहतर है और यहाँ पर एसडीएम दे रखा है। एसडीएम का मतलब है हैवी ड्यूटी माइलेज और काफ़ी अच्छे से यहाँ पर इन्होंने जो स्टाइल है ट्रैक्टर का वो इम्प्रूव कर रखा है। और ये पूरी क्रोम फिनिश और ये ट्रैक्टर के अंदर की वायरिंग जैसा कि आप देख पा रहे हो काफ़ी सेफ वायरिंग दे रखी है। और मडगार्ड के अंदर का जो कलर है वो नीला कलर मिल जाएगा और मडगार्ड में भी आपको क्रोम फिनिश दे रखी है। और पीछे से ट्रैक्टर की बात करूँ तो पीछे से काफ़ी अच्छी है और जो लाइटिंग की बात करें यहाँ पर तो काफ़ी अच्छे यहाँ पर इंडिकेशन लाइटिंग दे रखी है। और पीछे की बैक लाइट भी काफ़ी अच्छी स्टाइलिश दे रखी है जिससे ट्रैक्टर का लुक और अच्छा दिखता है। और जो पीछे की बैक लाइट है काफ़ी बड़े साइज़ की दे रखी है और रिम का जो कलर है वो सिल्वर कलर है, तो इसमें आपको पीले पड़ने का भी चांस नहीं है। और दोस्तों ट्रैक्टर का ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी अच्छा है, तीन सौ सत्तानवे एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें मिल जाता है। और दोस्तों अगर हम बात करें बोनट ओपन करने के बाद, जो कि इसका सिंगल पीस वुड बोनट है, यहाँ पर सबसे पहले हमारी नज़र बैटरी पे जाती है तो अंदर बैटरी दे रखी है। और यहाँ पर छः इंच का एयर क्लीनर दे रखा है आपको क्लोगिंग सेंसर के साथ ड्राई टाइप का। और यहाँ पर रेडिएटर की बात करूँ तो आपको रेडिएटर मिल जाता है ओवरफ्लो रिजर्वायर के साथ। और यहाँ पर आपको कूलेंट के लिए अलग से टैंक भी दे रखा है यहाँ पर। और अगर हम इंजन के टाइप के बारे में बात करें तो इंजन आपको जो मिल जाता है वो इकतीस सौ E L E with cold start के साथ आपको इंजन मिलता है, जो इंजन का टाइप है। और पावर स्टीयरिंग के लिए अलग से टैंक दे रखा है। यहाँ पर इसका जो टैंक में आपको ऑयल आएगा वो ढाई लीटर अलग से पावर स्टीयरिंग का ऑयल आता है। और अगर दोस्तों हम इंजन के एचपी की बात करें तो दोस्तों ये सैंतालीस एचपी का इंजन है। कंपनी इसको पचास एचपी की कैटेगरी में रखती है, लेकिन ये पचास एचपी का इंजन नहीं है, ये सैंतालीस एचपी का इंजन है और इसमें माइको बॉश कंपनी का पंप लगा हुआ है। और अगर हम बात करें इसके सिलेंडर्स की तो आपको तीन सिलेंडर इसमें मिल जाते हैं। और इसकी क्यूबिक कैपेसिटी की बात करूँ तो आपको इसमें तीन हज़ार सड़सठ सी सी का आपको क्यूबिक कैपेसिटी मिल जाती है, मतलब थ्री जीरो सिक्स सेवन की क्यूबिक कैपेसिटी मिल जाती है। और अगर इसके बोर स्ट्रोक की बात करूँ तो आपको इसमें बोर मिल जाता है एक सौ दो एम एम का, स्ट्रोक मिल जाता है एक सौ अठारह एम एम का। और अगर इसके रेटेड आरपीएम की बात की जाए तो दोस्तों इसके उन्नीस सौ रेटेड आरपीएम में आपको पचपन एचपी पूरे जनरेट हो जाते हैं।
और दोस्तों ट्रैक्टर के अगर टॉर्क की बात की जाए तो मैक्सिमम टॉर्क इसका 205 न्यूटन मीटर का आपको टॉर्क मिल जाता है 1200 आरपीएम पे। और अगर इलेक्ट्रिकल की बात की जाए तो दोस्तों आपको इसमें 12 वोल्ट और अठासी एच की बैटरी मिल जाती है और जो और अल्टरनेटर जो मिलता है वो 12 वोल्ट छत्तीस एम्पियर का मिल जाता है यहाँ पर सेवन पिन ट्रेलर के साथ। और अगर हम दोस्तों इंजन ऑयल की बात करें तो इसमें साढ़े आठ लीटर इंजन ऑयल आता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है सैंतालीस एचपी के हिसाब से, लेकिन कंपनी इसको पचास एचपी का कह के बेचती है, लेकिन दोस्तों वाकई में ये ट्रैक्टर सैंतालीस एचपी का ही है। तो दोस्तों इसकी ब्रेक्स की बात की जाए तो इसमें ऑयल इमर्स आपको ब्रेक्स मिल जाती है। और यहाँ पर अगर हम ब्रेक्स की बात करें तो इसमें ब्रेक्स आपको काफ़ी अच्छी ब्रेक मिल रही हैं। और अगर यहाँ पर ब्रेक पेडल की बात करें तो यहाँ पर आपको नीचे से ऊपर आते हुआ ब्रेक पेडल मिलता है। और अगर डिफरेंशियल लॉक की बात करूँ तो इसके ट्रैक्टर में डिफरेंशियल लॉक नहीं है, जो कि इस ट्रैक्टर की एक बड़ी खामी है। और अगर हम ट्रैक्टर के दूसरी साइड में आते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आप हमारी नज़र जाती है यहाँ पर सबसे पहले टूल बॉक्स में। टूल बॉक्स आपको मेटल का मिल जाता है, जो कि ट्रैक्टर के निचले स्तर में है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर किसान को नीचे से ही अपना सामान लेने देने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर हम क्लच की बात करें तो आपको डुअल और सिंगल क्लच दोनों का ऑप्शन मिल जाता है। और ट्रैक्टर कंपनी ने इस क्लच को जो सॉफ्ट क्लच कहा है, क्योंकि क्लच को दबाने के लिए सिर्फ बारह के जी का आपको वेट चाहिए। अगर सीट की बात करूँ तो आपको two way adjustable comfortable seat मिल जाती है, लेकिन इतनी ज़्यादा कंफर्टेबल सीट भी नहीं है ये। और यहाँ पर आप ये पूरी असेंबली देख पा रहे हैं, यहाँ पर प्लेटफॉर्म की प्लेटफॉर्म आपको जालीदार मिल जाता है और काफ़ी हैवी प्लेटफॉर्म मिलता है आपको सपाट, और प्लेटफॉर्म का साइज़ जो है काफ़ी मीडियम टाइप का है। तो दोस्तों ट्रैक्टर के बैक एंड साइड में हम आ चुके हैं, जो ट्रैक्टर की असेंबली का है यहाँ पर जो वो भी पूरी ब्लैक कलर की है। और अगर हम बात करें इसके यहाँ पर लिफ्टों की, तो लिफ्टों की कैपेसिटी आपको 1800 केजी की मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी है पचपन से एचपी के हिसाब से। और अगर हम पीटीओ की बात करें तो आपको इसमें 540, 540 सी या ऑप्शनल में रिवर्स पीटीओ मिल जाता है। और सिक्स पे लाइन के साथ छः जीरी के साथ जैसा कि आप देख पा रहे हो आपको पीटीओ मिल जाता है, जिसकी रेटेड आरपीएम आपको 1800 के लगभग मिल जाती है। और अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक पॉइंट भी आपको मिल जाते हैं दोस्तों। और ये ट्रॉली उठाने के लिए यहाँ पर लीवर दे रखा है। और अगर हम दोस्तों इसके ऑक्सिलरी वॉल्व की बात करें तो आपको दो ऑक्सिलरी डीसी वॉल्व मिल जाती है यहाँ पर, क्विक रिलीज कपलर क्यूआरसी, और जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें आपको पल्टी प्लाउ चलाना हो तो भी आप इसमें चला सकते हैं काफ़ी आसानी से। और रियल एक्सेल की बात करूँ तो आपको स्ट्रेट रियर एक्सेल मिल जाता है प्लानेटरी ड्राइव के साथ, जो कि काफ़ी अच्छी बात है सैंतालीस एच पी के ट्रैक्टर के हिसाब से। <clears throat> और ट्रैक्टर की जो ओवरऑल बनावट है, रियर एक्सल थोड़ा सा मुझे उसकी बनावट थोड़ी सी फीकी लगी यहाँ पर बाकी ट्रैक्टरों की तुलना में, क्योंकि बाकी ट्रैक्टर कंपनी रियर एक्सल काफ़ी मोटे साइज़ का देने लगी है, लेकिन अभी तक यहाँ पूरी पतले साइज़ का रियर एक्सल आपको मिलता है। ओवरऑल ट्रैक्टर का लुक काफ़ी अच्छा है पीछे से, जैसा कि आप देख पा रहे हैं काफ़ी हैवी लगता है ट्रैक्टर, लगता है सैंतालीस एच पी का। तो दोस्तों ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ने के लिए काफ़ी हैवी फुट पैड दे रखा है। चलिए ऊपर चढ़ के देखते हैं ट्रैक्टर कैसा दिखता है। सबसे पहले हमारी नज़र जो जाती है वो स्टीयरिंग पर जाती है। अर्गो स्टीयरिंग दे रखा है ताकि स्टीयरिंग को घुमाने के लिए आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो। और जो यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ तो पूरी क्रोम फिनिश दे रखी है यहाँ पर डैशबोर्ड में, और काफ़ी स्टाइलिश इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दे रखा है। डिजिटल टाइप का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिल जाता है और पूरे इंडिकेशन आपको मिल जाते हैं। बहुत ही अच्छी बात है, काफ़ी चीज़ आपको देखने को मिल जाती है इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है और बहुत ही स्टाइलिश दिखता है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बाकी ट्रैक्टरों की तुलना में। और ये पूरा प्लेटफॉर्म जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ब्रेक पेडल जो नीचे से ऊपर आते हैं और ऐसा ही आपको क्लच पेडल भी मिल जाता है। और ये कुछ इस तरह का लुक है यहाँ पर, और बहुत ही स्टाइलिश लुक दे रखा है ऊपर से अगर हम ट्रैक्टर के ऊपर जब चढ़ जाते हैं तो। और यहाँ पर फ्यूल टैंक की बात करूँ तो दोस्तों आपको पचपन लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। पावर स्टीयरिंग का यहाँ पर लोगो दे रखा है दोस्तों, तो पचपन लीटर का काफ़ी अच्छा है सैंतालीस एच के हिसाब से। और अगर यहाँ पर हम गेयरों की बात करें तो आपको लेफ्ट साइड में लो और हाई का ऑप्शन मिल जाता है, और ये पीटीओ 540 540 ही या फिर रिवर्स पीटीओ जो आप भी आप लेना चाहें। और पीछे आपको बोतल होल्डर वगैरह मिल जाते हैं यहाँ पर। और ये आपका ट्रॉली उठाने के लिए लीवर, और कुछ इस तरह का ट्रैक्टर का लुक है जैसा कि आप देख पा रहे हैं पीछे से काफ़ी अच्छा लुक है ट्रैक्टर का ऊपर चढ़ने के बाद। और जो प्लेटफॉर्म का साइज़ है वो काफ़ी अच्छा है। और ये आपकी ड्राफ्ट और पोजीशन लीवर कंट्रोल खेतों में काम करने के लिए। और ये आपके ट्रांसमिशन की बात करूँ दोस्तों तो आपको इसमें आठ फॉरवर्ड और टू रिवर्स मिल जाते हैं। कांस्टेंट मैश आपको गियर बॉक्स मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो टोटल इसमें दस गियर आपको मिलते हैं।
तो दोस्तों चलिए अब इसका साउंड सुन लेते हैं, कैसा साउंड है और कैसा पावर स्टीयरिंग, कितना स्मूथ है इसका पावर स्टीयरिंग।
तो दोस्तों आज हमने ओवरऑल देखा सोनालिका सैंतालीस आर एक्स सिकंदर मॉडल को। काफ़ी अच्छी बनावट है ट्रैक्टर की, जैसा कि आपने देखा लुक भी बहुत अच्छा दे रखा है यहाँ पर। और गियर बॉक्स की बात करें तो कांस्टेंट मैश आपको गियर बॉक्स मिल जाता है सैंतालीस एच पी में, लेकिन बाकी कंपनियाँ आजकल सिंक्रो मैश गियर बॉक्स देने लगी हैं। और अगर दोस्तों की इन्फॉर्मेशन आपको मैं बताना चाहूँ तो दोस्तों इसका जो टोटल वेट है वो दो हज़ार तीस के जी है। और दोस्तों अगर इसकी जो लंबाई की बात करें तो वो छत्तीस सौ तीस एम एम की है। और दोस्तों अगर इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो दोस्तों आपको तीन सौ सत्तानवे एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस, मतलब चार सौ एम एम का ही समझ लीजिए, आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। दोस्तों अगर इंजन ऑयल की बात करूँ तो आपको साढ़े आठ लीटर का इंजन ऑयल मिलता है दोस्तों इसमें। और अगर गियर बॉक्स के और मतलब हाइड्रोलिक ऑयल की बात करूँ तो पचपन लीटर इसमें हाइड्रोलिक ऑयल आता है। और अगर दोस्तों पावर स्टीयरिंग के ऑयल की बात की जाए तो इसमें दोस्तों दो पॉइंट पाँच लीटर मतलब ढाई लीटर पावर स्टीयरिंग का ऑयल आता है। अगर दोस्तों इसके वारंटी की बात की जाए तो इसमें दो प्लस तीन की वारंटी आपको मिल जाती है, मतलब पाँच साल की वारंटी आपको इसमें मिल जाती है। और अगर दोस्तों इसमें बात की जाए इसके प्राइस की दोस्तों, तो प्राइस इसमें आपको मिल जाता है दोस्तों छः लाख पंद्रह हज़ार से इसका प्राइस स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर ऊपर नीचे हो सकता है जिस स्टेट में आप रहते हो उस स्टेट के हिसाब से। तो टोटल हमने आज सोनालिका सैंतालीस आर एक्स की बात की तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये ट्रैक्टर। और अगर दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन छूट गई हो तो आप प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट करके, ताकि मैं अगले वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ।